दोस्तों सभी का हमारे YouTube channel kanoon ki Awaaz में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं हूं एडवोकेट kailash saini। दोस्तों बात करते हैं आईपीसी के सेक्शन तीन सौ उन्यासी। अगर कोई व्यक्ति किसी भी व्यक्ति की वस्तु, किसी के पैसे, किसी की कोई भी एक्स वाई जेड कोई चीज़ हो, उसकी चोरी कर लेता है, जैसे मोटरसाइकिल चोरी आपने देखा होगा, बहुत सारे गिरोह है जो मोटरसाइकिल की चोरी करता है। अगर वो व्यक्ति चोरी करते हुए पकड़ा जाता है तो उसे कितने साल की सज़ा हो सकती है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल से इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन आप जब तक इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए। अब बात करते हैं, मान लो कोई व्यक्ति किसी भी जगह मोटरसाइकिल खड़ी है या किसी संपत्ति या पैसे किसी भी चीज़ की चोरी करता है, मान लो चोरी करने के बाद उस व्यक्ति के ऊपर अपराध साबित हो जाता है, सारी चीज़ कोर्ट में चालान पेश हो जाता है, एविडेंस हो जाती है, उसके बाद अगर अपराध साबित होता है कि इसी व्यक्ति ने चोरी की है, इसी व्यक्ति ने तीन सौ उन्यासी आईपीसी का ऑफेंस किया है, तो उस व्यक्ति को कम से कम तीन साल की सजा हो सकती है, प्लस जुर्माना से दंडित भी किया जा सकता है। और मैं चाहता हूं कि इस प्रकार के जो व्यक्ति चोरी करता है, उस चोरी करने वाले व्यक्ति की समाज, परिवार और आसपास में उसकी इज्जत भी नहीं रहती। इसलिए दोस्तों इस प्रकार का जो क्राइम करता है उस व्यक्ति को तीन सौ उन्यासी आईपीसी में तीन साल की सजा प्लस जुर्माना और दोनों से दंडित किया जा सकता है। अगर दोस्तों कोई भी व्यक्ति इस प्रकार का क्राइम करता है तो उसे सख्त से सख्त सजा देने का कानूनी प्रावधान है। इसलिए दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।